और मोक्ष मार्ग कहो, अध्यात्म मार्ग कहो, धर्म मार्ग कहो, धर्म मार्ग के आगे बढ़ना हो तो ध्यान रखना, बगीचे में आपको हो सकता है आप गए एक भी फूल देखने को ना मिले, ऐसा हो सकता है क्या? बगीचे में गए हो तो निश्चित रूप से कुछ न कुछ एक दो फूल तो देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। जंगल में अगर आप गए हो तो एक ना एक वृक्ष तो देखने को मिलेगा ही मिलेगा। और आप सच्चे धर्मात्मा हो, अध्यात्म मार्ग पर चलने वाले हो, तो निश्चित मान के चलना आपके जीवन में थोड़ी बहुत संवेदनशीलता तो होगी ही होगी। अगर संवेदनशीलता आपके मन में, हृदय में नहीं है तो निश्चित मान के चलना अभी आप धर्म के मार्ग पे तो चल रहे हो, लेकिन आप धर्मात्मा कहलाने के अधिकारी नहीं हो। अध्यात्म के मार्ग में संवेदनशीलता सबसे अनिवार्य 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 ही है, निश्चित मान के चलना। वो संवेदनशीलता जो मन को व्यथित कर देती है, जो मन को पीड़ित कर देती है, और किसके लिए? अपने लिए नहीं, दूसरों की पीड़ाओं पर, दूसरों को कष्ट को देखकर जो अपने आप में पीड़ा हो जाती है, व्यथित होती है। एक बहुत बड़े डॉक्टर थे और डॉक्टरी करने के बाद वो उन्हें मास्टरी थी, काय की मास्टरी थी। वो डॉक्टर इस प्रकार के थे तो क्लोरोफॉर्म सुंघाते थे। जब कहना चाहिए कि ऑपरेशन होता है तो बेहोश किया जाता है, तो बेहोश किया जाता है, तो बेहोश करने में वो क्लोरोफॉर्म आदि सुंघाते थे, उसमें उनकी मास्टरी थी। उन्हें हर ऑपरेशन के पहले बुलाया जाता था, वो अपनी उस क्रिया प्रक्रिया से जुड़कर वो कार्य करते थे। अब हुआ ऐसा ही कि एक बार उन्हें बुलाया गया और जब वो बुलाया गया तो उन्होंने वही कार्य किया जो जिसमें उनकी मास्टरी थी। किया करने के बाद उन्हें गर्भपात के केस में बुलाया गया था। जब गर्भपात वाली में जो माँ थी, गर्भ से उस बच्चे को निकाला गया और निकालने के बाद योग संयोग की बात है कि जब गर्भ से वो बच्चा निकला तो बच्चा निकलने के बाद उनकी दृष्टि उस बच्चे पर पड़ी जिस बच्चे को गर्भ से निकाला गया था। उसकी उस स्थिति को देखकर वो वहीं बेहोश हो गए। उनका कहना था कि वो जो बच्चा निकला था वो ऐसे नहीं निकला था गर्भ से, बोले गर्भ से टुकड़े कर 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 उस बच्चे को निकाला गया था। इतने सारे टुकड़े उस छोटे से बच्चे के हुए थे। उन टुकड़ों को वहां से जो है आप जो करवाते हैं, क्या करवाते हैं, क्या करवाते हैं बताओ तो सही, क्या तो आप गर्भपात करवाते हैं, उस गर्भ से गिराते हैं बच्चे को तो उसके सैकड़ों टुकड़े किए जाते हैं, ऐसा नहीं निकाला जाता है। बोले बस उनका ये कहना था कि अगर कोई माँ है और उस माँ के पास वास्तविकता में हृदय है तो एक बार जो बच्चा उसने निकाला है उसका स्वरूप देख ले वो कि किसने किस प्रकार से उसकी बोटी बोटी काट कर टुकड़े टुकड़े करके वो पेट से निकाला गया है। अगर माँ के अंदर करुणा होगी और संवेदना होगी तो वो एक मिशन लगेगी कि कभी भी गर्भपात ना करना है ना करवाना है, अगर संवेदना होगी। और डॉक्टर के अंदर संवेदना थी, उसी के डॉक्टर थे वो, उसी दिन उन्होंने कायसर कर लिया कि मैं जो भी गर्भपात माता करा रही है उसके लिए कभी भी अपनी खुद की क्वालिटी का प्रयोग नहीं करूंगा, और ना कभी मैं अपना हॉस्पिटल भी खोलता हूं तो ऐसी बेहोशी नहीं करूंगा जिसमें इस प्रकार की मौत होती है। ध्यान रखना, इतनी संवेदनशीलता तो होनी चाहिए कि जो वो बालक आया है, वो जो बालक आया है उस बालक के साथ वो क्या हो सकता है, ये मान के चलना। एक बहुत अच्छी बात याद आई कि एक माँ के दो बहनें थी, मतलब दो बालिकाएं पहले से थी, और योग आजकल का साइंस ऐसा हो चुका है कि पहले से पता चल जाता है कि आपके गर्भ में कौन क्या है। और तीसरी भी जो है उनकी क्या थी, बालिका आ गई। तो अब बालिका आ गई तो वो किसी संत के पास पहुँचे, और संत के पास पहुँचने के बाद उन्होंने जब ये बात बोली क्या करना है, तीसरी बालिका है, अब मैं जो है किसी भी प्रकार से अपने जीवन में इस तीसरी बालिका को एक्सेप्ट नहीं कर सकती हूँ, आप बताओ क्या करना है। तो बड़े उससे उन्होंने कहा था, ये बात मैंने पढ़ी वो बता रहा हूँ, उन्होंने कहा था कोई दिक्कत नहीं है, आपको दो रखना है, पूरा बहुत अच्छा है आपका विचार, तीन कहाँ रखोगे आप, दो ही रखो। बोले हाँ ठीक है दो रखना है। तो बड़ी बालिका कितने साल की है? बोले 12 साल की है। छोटी बालिका? बोले 6 साल की है। बोले ठीक है एक काम करो, जो बड़ी बालिका है उसको मार दो आप, 12 साल रह लिए उसके साथ आप, उसको मार दो आप, लेकिन उसको मत मारो जो भी हाल पेट में है, 12 साल उसके साथ आपने जीवन जी लिया है, अपनी वो जो अंदर से देह, ऐसे कैसे बड़ी बालिका को मार दूं? अरे 12 साल उसके साथ आप जी लियो, अब आप उसको मार दो, कोई बाधा नहीं। मारना है आपको, दो चाहिए ना, तो दो हम देने को तैयार है ना, आप उसको मत मारो जो आने वाली है, आप उसको मार लो। तो आप विचार करना, आप ये क्यों मान रहे हो कि जो गर्भ में है वो जीव नहीं है? अरे जैसे बाहर जो आपकी लड़की या जो लड़का है वो जीव है, वैसे वो भी जीव है, वो भी जीव आत्मा उसमें आ चुकी है। अगर आप उसको भी मारोगे तो उसी प्रकार का पाप आपको लगेगा, उसी प्रकार का पाप आप करते चले जा रहे हैं। ये निश्चित रूप से आप ये मान के चलना, आपके अंदर वो होना चाहिए। क्योंकि ध्यान रखना, आप धर्म की बात कर रहे हो तो जैसे गणित का कोई समीकरण होता है, वो जो जोड़ होता है या घटाव होता है या गुणा होता है या भाग भी होता है, वो संख्या 2 अंक या 22 अंक की हो या 5 अंक की हो या 55 अंक की हो, उसमें एक की उपस्थिति होती है। उसी तरह अध्यात्म जगत में भी ध्यान रखना, अध्यात्म जगत या धर्म का वो जगत तभी प्रारंभ होगा, कब प्रारंभ होगा? जब उसके साथ क्या लगेगा, उसके साथ आपके जीवन में संवेदनशीलता लगेगी। तपस्या हो, चाहे स्वाध्याय हो, चाहे कोई सा भी संयमी हो, चाहे वो श्रावक हो, चाहे सज्जन हो, चाहे समकित हो, अगर आपके पास संवेदनशीलता नहीं है तो आपका जो जीवन है अभी शुरू ही नहीं हुआ है। आप धर्म मार्ग पर आगे बढ़े नहीं हैं, अभी आप धर्म से बहुत परे हैं। आप धर्म के पीछे चल तो रहे हैं लेकिन धर्म के पीछे ही हैं, धर्म आपके साथ नहीं हैगा। तो ये विचार अपने आप को करना कि हमारे जीवन में संवेदनशीलता है कि नहीं। और संवेदनशीलता मैं उसको मानता हूँ कि आप अगर मान लीजिए संवेदनशील है तो संवेदनशील है तो अगर आप चल रहे हैं, आप कोई सामग्री रख रहे हैं, तो चलना है, सामग्री रखना है, उस चलने में भी, उस सामग्री रखने में भी आप कितने सजग हैं और कितने सावधान हैं, कितने सजग हैं और कितने सावधान हैं। क्योंकि अगर आप रख रहे हैं, चल रहे हैं, उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं, और उसने उठने बैठने चलने में भी अगर जीवों का आपके माध्यम से पाप हो रहा, मैंने एक दिन बोल दिया ये वाली बात, तो बोल दिया, तो अब देखो आगम में जो है वो बोल दिया, तो आगम में आया है कि भैया अगर मान लीजिए आपके माध्यम से कोई जीव पाँव में दब गया, या मान लीजिए छिपकली थी वो खिड़की से दब गई, दरवाजे से दब गई, अब वो अगर जीव मर गया है, या कोई मेंढक आपके माध्यम से मर गया है, अब मरा है और आपकी असावधानी से मरा है, अब असावधानी से मरा है तो अब निश्चित ही मान के चलना, अब वो इस प्रकार से आपने मारा है, अब क्या होगा, आपका भी मरण ऐसे ही होगा। तो पीयू को डर लगने लगा। कल पीयू आ गई, बोले महाराज वो छिपकली मरी थी, मेरा मरण तो वैसा नहीं होगा मेरे माध्यम से जो भी मरा था। तो ध्यान रखना है, ये तो क्लियर है, टिट फॉर टेट। जैसे पाँव में दबकर जीव मरा है तो वैसे ही ये मान के चलना हमें उसका फल तो मिलना ही है। तो हम इसीलिए तो कह रहे हैं, आगम में स्पष्ट आया है कि हम देखकर चल रहे हैं, उसके बाद भी अगर जीव मर गया तो उसका पाप आपको नहीं लगेगा। लेकिन आप बिना देखे चल रहे हैं और अगर कोई जीव मर गया है तो निश्चित ही मान के चलना, मरे चाहे नहीं मरे, आपको तो हिंसा का दोष लगना ही लगना है। अगर आप सच्चे संवेदनशील हैं, हृदय वाले हैं, तो निश्चित मान के चलना वो संवेदना अगर आपके अंदर है तो आपको देख कर चलना चाहिए, आपको सामग्री भी देख कर रखना चाहिए। नहीं तो अंत जब आपका, हमने जीवन भर धर्म किया लेकिन किया तो लेकिन विवेक नहीं रखा, और न जाने कितने जीवों की हिंसा हमने करी है, और फिर बाद में अगर आपका मरण बिगड़ता है तो आप ये मत बोलना हमारा मरण ऐसा, उनका मरण ऐसा क्यों हुआ, वो इतने तड़पते तड़पते क्यों मरे, क्योंकि आपने इतना तड़पते तड़पते मारा है इतने सारे जीवों को, तो वह एक दो नहीं सैकड़ों अनंत जीव आपने तड़पा तड़पा के मारे हैं, तो निश्चित तौर से आप भी अंत समय आपका भी इसी प्रकार से तड़पन के साथ, घुटन के साथ और विकल्प और संकल्पों के साथ होता चला जाएगा। इसलिए संवेदनशीलता मात्र आपको जो दिख रहा है वो नहीं, बाकी जो आप अनजान में भी पाप कर रहे हैं, अनजान में भी आपके अंदर संवेदना नहीं है, उस पर भी निश्चित रूप से आपको विचार करना चाहिए। अगर आपके पास वो संवेदनशीलता नहीं है तो निश्चित अभी आपके पास धर्म नहीं है। इस बात को निश्चित आप मान के चलना। और संवेदनशीलता दो क्षेत्र में बहादुर बनाती है। संवेदनशीलता दो क्षेत्रों में आपको बहादुर बना देगी अगर आपके पास संवेदनशीलता है तो। सबसे पहला, जो संवेदनशील होता है वो स्वदोष, स्वयं के दोष के प्रति वो वेदनाशील बनता है। जो संवेदनशील होता है वह स्वदोष के प्रति वेदनाशील बनता है, और दूसरा पर दुख के प्रति वो संवेदनशील बनता है। क्या बोल रहा हूं? स्वदोष के प्रति वो वेदनाशील बनता है, मतलब मेरे क्या दोष हो रहे हैं, अंदर से वो व्यथित हो जाएगा, जो संवेदन वाला हृदय रहेगा। और पर दुख के प्रति वो संवेदनशील बन जाता है। आप पर दूसरों के अगर दुखों के अंदर लग रहा है, दिख रहा है, समझ भी आ रहा है कि सामने वाले को पीड़ा है, कष्ट है, उसके बाद भी अगर आप संवेदनशील नहीं है तो बताओ फिर कैसे आप धर्मात्मा हो सकते हो? धर्मात्मा हो ही नहीं सकते हो। अनंत काल से संसार में परिभ्रमण ये आत्माएं कर रही है, लेकिन हर ये सिर्फ ऐसा दिखावे का चोला पहन रखा है, इस प्रकार से अपने जीवन को बना लिया है कि उससे करते तो चले जा रहे हैं, लेकिन करने के बाद भी मन में थोड़ी बहुत भी अंदर से संवेदना नहीं बची है, व्यथा नहीं बची हैगी क्योंकि वो जीव की हिंसा मेरे माध्यम से हो रही है, तो मेरे माध्यम से वो जीव अगर मर रहा है तो उसमें मुझे कुछ न कुछ दोष लग रहा होगा। ये बात हमारे जीवन में नहीं आ रही है, क्योंकि हम। और दूसरी बात ये कि जो संवेदनशील नहीं होगा वो क्या होगा, वो क्या करेगा, वो इन दोनों क्षेत्रों में वो क्या करेगा, स्वदोष में वो क्या करेगा, स्वदोष में वेदना का अनुभव नहीं होगा, अपने स्वयं के दोष हैं उन स्वयं के दोषों में फिर बहाने बनाएगा और अपने उन दोषों को बचाएगा। जो संवेदनशील नहीं है वो क्या करेगा, अपने स्वयं के दोषों को बचाता चला जाएगा। अपने स्वयं के दोषों के प्रति वो इतना अलर्ट नहीं होगा, और जिस तरह से भी हो उनके बचाने के उपाय वो बार बार चिंतन मंथन के माध्यम से करेगा कि किसी प्रकार से जो मैंने किया है वो बचता चला जाए, अलग होता चला जाए। और आप जब जब भी अपने दोषों को बचाओगे तो आपके पास वो संवेदना रहित आपका जीवन रहित हो जाएगा। आप अपने दोषों को ढक रहे हो या अपने दोषों को बता नहीं रहे हो, अपने दोषों को आप दूसरों के सामने दिखा नहीं रहे हो, बल्कि दिखाना और बताना चाहिए अपने दोष कि मेरे ये दोष हो रहे हैं, मेरी ये गलतियां हो रही है। लेकिन हम लोग बताओ कितने अलर्ट हैं अपने दोषों को बताने के लिए? अगर आप अपने दोषों को बताने के लिए अलर्ट हो तो बहुत अच्छी बात है। और दूसरी बात, अन्य के दुखों के प्रति अगर संवेदनशील नहीं रहेंगे तो फिर हम कठोर बन जाएंगे, और जहां हम कठोर बन गए तो जो कठोर है व्यक्तित्व है उसके जीवन में धर्म नहीं है, निश्चित ही मान के चलना ये आप। और अगर ऐसा है तो दो बातें होगी, क्या? एक तो विवेक की आंख समाप्त हो जाएगी, मतलब जो स्वदोष के प्रति अगर वेदनाशील नहीं है तो निश्चित मान के चलना उसके पास विवेक की आंख नहीं रहेगी, वो विवेक के साथ अपने जीवन को नहीं जिएगा, विवेक रहित ही उसका जीवन होगा। और दूसरी बात ये कि अगर मान लीजिए दूसरों के प्रति भी अगर मान लो उसके अंदर संवेदना नहीं है तो क्या होगा, पुरुषार्थ के जो पंख हैं, पुरुषार्थ के पंख हैं वो निकल जाएंगे। मतलब क्या हुआ, जिस पक्षी के पास आंख ना हो तो भटक जाता है, और जिस पक्षी के पास पंख ना हो तो वो अटक जाता है। तो ध्यान रखना, जिसके पास स्वदोष के प्रति अगर वेदनाशील नहीं है तो वो भी भटक जाएगा, और जो स्वयं के दोषों के प्रति भी संवेदना नहीं है, दूसरों के दुख के प्रति भी संवेदना नहीं है, वो भी अटक जाएगा। ये निश्चित मान के चलना, ये है ही सत्य ही है और शाश्वत सत्य ही है। आप एक बात ध्यान रखना, पूंजी गंवानी पड़े, पूंजी धन संपदा गंवाना पड़े, ऐसा व्यापार से व्यापारी जब स्वयं दूर रहता है कि भैया जिसमें नुकसान ही है तो हम ऐसा व्यापारी क्यों करें? करेगा कोई? बताओ, कोई करेगा? जिसमें धन चला जाए, रुपया चला जाए, पैसा चला जाए, संपदा चला जाए, ऐसा कोई व्यक्तित्व व्यापार करेगा? कोई नहीं करेगा। मान लीजिए जिससे स्वस्थता ही चले जाए, ऐसा कोई भोजन करेगा? कोई नहीं करेगा महाराज जी। ऐसा कौन भोजन करेगा जिससे स्वस्थता समाप्त होती चली जा रही है, जिससे हमारे उसी प्रकार जिससे हमारे स्वगुण गंवाने पड़े, ऐसे कोई मित्र हैं, उन मित्रता उससे करोगे आपकी? भैया मान लो कोई ड्रिंक वाला है, कोई बीड़ी वाला है, कोई सिगरेट वाला है, कोई तंबाकू वाला है, काय को हम उससे दूर ही रहेंगे। जो पाप में लिप्त है तो उससे आप दूर रहोगे कि नहीं रहोगे? बताओ, रहोगे ना? जब आप ये मान के चलना कि आप वो व्यापार नहीं करते हो जिसमें धन चला जाता है, वो भोजन नहीं करते हो जिससे स्वस्थता चली जाती है, वो संगति नहीं करते हो जिससे आपको पापों के भागी बनना पड़ता है, तो फिर आप निश्चित मान के चलना कि संवेदनशीलता गंवानी पड़े, ऐसे विचार, ऐसा चिंतन, ऐसा मन, ऐसा हमारे अंदर चल रहे परिणाम क्यों? अब ऐसे परिणामों को आपको अपने जीवन से दूर रखना होगा, क्योंकि संवेदनशीलता एक ऐसी पूंजी है जिसके बल पर आप अपनी आत्मा को जगत के सर्व जीवों से जोड़ सकते हो। निश्चित मान के चलना, आप सबको जोड़ना चाहते हो तो आपके जीवन में संवेदनशीलता होनी चाहिए। बिना संवेदनशीलता के आपका जीवन अच्छा बन ही नहीं सकता है। और आगम के कुछ सूत्र हैं, उन सूत्रों को आपने बहुत बार सुना है, लेकिन ये सूत्र जब आपके जीवन में उतरेंगे जब संवेदनशीलता आपके पास होगी। क्योंकि अपनी बात चल रही है गुड नेचर बनाने की, अच्छा व्यवहार बनाने की। अच्छा व्यवहार तब रहेगा जब ये सूत्र आपके जीवन में कब उतरेंगे? जब संवेदनशीलता होगी। सबसे पहला सूत्र है मिट्टी में सर्वभूतेषु, मतलब इस जगत में सर्व जीवों के साथ मेरी मित्रता हो। ये सूत्र बहुत प्रचलित है, लेकिन मित्रता कब होगी? जब संवेदना आपके पास होगी। मित्रता कब होगी? जब संवेदना आपके पास होगी। निश्चित शिवमस्तु सर्व जगतः, इस सूत्र को बोला जाता है। मतलब क्या हुआ? संपूर्ण जगत का कल्याण हो, इसका अर्थ होता है संपूर्ण जगत के कल्याण की भावना आप रख रहे हो, लेकिन ये कब होगा? जब संवेदनशीलता आपके पास होगी। निश्चित मान के चलना। फिर आप बोलते हो क्या खम्मा में सर्व जीवानाम, ये आप बात बोलते हो, लेकिन ये कब होगा? कब? इस जगत में सर्व जीवों को मैं क्या करता हूँ? क्षमा करता हूँ, सब जीव मुझे क्षमा करे, पर तब जब संवेदनशीलता आपके पास होगी। बार बार ये सूत्र बोला जाता है, माँ कश्चित दुख भाग भवेत। ये वैष्णव संप्रदाय का एक ग्रंथ है, उसकी ये कथानक है। क्या है वहाँ? माँ कश्चित दुख भाग भवेत का तात्पर्य क्या है? इस जगत में कोई भी जीव दुखी ना हो, लेकिन कब? जब संवेदनशीलता होगी। अगर संवेदनशीलता नहीं है तो सूत्र सूत्र ही रह जाएगा। सर्वजीव स्नेह परिणाम साधुत्वम, ये भी बोला जाता है। मतलब क्या? सर्व जीवों के प्रति स्नेह परिणाम ये हमेशा बने, पर कब? जब संवेदनशीलता आपके पास होगी। षड जीव निकाय रितम परमात्म तत्व में सूत्र जयधवला का है। तो पर कब? छह काय के जीवों के प्रति हित की चिंता करना ही परमात्म तत्व है, परमात्म तत्व है छह निकाय के जीव की। छह निकाय में कौन हो गया? छह निकाय किसको कहते हैं? षड काय किसको कहते हैं? बताओ तो सही, षड निकाय किसको कहते हैं? आता ही नहीं आता है? पृथ्वी भी, जल भी, अग्नि भी, वायु भी, वनस्पति काय भी और त्रस। इन षड निकाय जीवों के प्रति क्या इन हित की चिंता हो? आपको क्या इन छह निकाय के जीवों के हित की चिंता है? अगर इन छह निकाय के हित की अगर आपके जीवन में आपके अंदर चिंता है तो निश्चित ये मान के चलना आप संवेदनशील हो। संवेदनशीलता तब आएगी जब आप मानो कि जल में भी बताओ ना, बोलो ना। जल में भी स्वीकार किया आपने, ये स्वीकारा है। या जितने लोग बैठे सबने स्वीकारा कि जल में जीव है। तो आप कितना जल उपयोग करते हो? अगर संवेदनशील हो तो आप बताओ हम कितना जल यूज करते हैं, जितना हमें लगता है और कितना लगता है। अरे आप चाहो तो दो मग्गे से भी नहा सकते हो, आप चाहो तो दो मग्गे से भी नहा सकते हो, लेकिन आप कितने शावर चालू किया पता नहीं कितना जल चला गया। एक बाल्टी, चलो ठीक है, बहुत भाषा के धर्मात्मा है, कितनी बाल्टी? एक बाल्टी से नहाते हो ना? अरे बताओ तो सही कितनी बाल्टी से नहाते हो? आधी बाल्टी, और कम कर दो। अरे हमारे गुरुदेव 50 साल तक नहीं नहाए। आज हमने एक बच्चे का दिया था ना, सुबह सुबह एक संस्मरण सुनाया था आचार्य श्री जी से। एक छोटे से बच्चे ने पूछा कि आचार्य श्री जी अभी ये नए आए, इनको और सुना देते हैं। दमोह वाले बैठे हैं हमारे, सागर नाका से आए, बहुत अच्छा मयूर ट्रेडर्स वाले भी बैठे हैं और सभी लोग बैठे हैं यहाँ पर, और मंदिर की बात करने आए कि हमारे यहाँ अलग अलग जगह से हम छोटे छोटे गांव जहाँ पर समाज जो है अस्त व्यस्त हो रही है, उन भगवानों को लाकर हम अपने स्थान दे रहे हैं। तो मयूर ट्रेडर्स वालों ने कहा है हम अपना स्थान देते हैं, सब जिनालय यहाँ आ जाएं, सब भगवानों को हम आसरा और सहारा दे रहे हैं। बहुत अच्छी बात, अच्छा कार्य कर रहे हैं। आपने भगवान को आसरा और सहारा नहीं दिया है, आपने भगवान को छत या मकान नहीं दिया है, आपने अपने आप की छत इकट्ठी कर ली हैगी। बहुत अच्छा आप कार्य कर रहे हैंगे, वो तो साधुवाद के पात्र हैं ही और आशीर्वाद के पात्र भी हैं। तो अब हम वो ये बोल रहे हैं, इन लोगों से ही पूछ रहे हैं। आज सुबह हमने यही बोला था, एक छोटे से बच्चे ने आचार्य भगवान से जब प्रश्न पूछा, क्या पूछा, आचार्य श्री 50 साल से नहीं नहाए हो फिर भी आप इतने गोरे क्यों दिखते हो? तो आचार्य श्री ने क्या जवाब दिया था, तो आप कितनी बार नहाते हो? एक बार। बोले मैं 2 बार नहाता हूँ। मैं कितनी बार नहाता हूँ? 2 बार। बोले एक बार दिन में और एक बार रात में, एक बार सनलाइट से नहाता हूँ और एक बार मूनलाइट से नहाता हूँ। तो ध्यान रखना, जब आचार्य श्री 50 साल में सनलाइट से नहाएं तो आप लोग आधी बाल्टी से भी कम कर सकते हो, और जितना कम करोगे उससे आपका ये जो स्वरूप है और आभावान और चमकवान बनने वाला है, ये निश्चित मान के चलना। तो वो जल में भी जीव है, इसको स्वीकार करो। आप जो हरी वस्तुएं का उपयोग कर रहे हो उसमें भी जीव है, इसको स्वीकार करो। हमारे गुरुदेव ने उसको स्वीकार किया था, और स्वीकार करने के बाद क्या किया उन्होंने बताओ? हरि का आजीवन त्याग कर दिया, क्योंकि ऑप्शन ही नहीं है। अरे हमने तो कुछ नहीं करो, आपको बता रहे हैं ये क्या है, ये वास्तविकता है। क्यों? क्योंकि उन्हें लग रहा है संवेदनशीलता उनके अंदर थी, ये बता रही है कि उनके अंदर वो संवेदनशीलता थी और संवेदनशीलता से उन्होंने वो हरि का भी त्याग किया। पृथ्वी में भी जीव है, जल में भी जीव है, अग्नि में भी जीव है, वायु में भी जीव है। इसको स्वीकारो कि वायु हम पंखा चला रहे हैं, कूलर चला रहे हैं, इन सब में जीव है। हम जितना इनका उपयोग कर रहे हैं उसमें जीव आत्मा है। उसको तो हमें समझना चाहिए, सोचना चाहिए। और जब तक हमारी अलर्ट बुद्धि उसमें नहीं होगी तब तक हमारा जीवन नहीं आएगा। मैं बार बार आपसे ये कह रहा हूँ कि आप अपनी संवेदनशीलता को पकड़ने का प्रयास करें। मेरे जीवन में अगर संवेदनशीलता होगी तो ही मैं सच्चा धर्मात्मा बन जाऊंगा। संवेदनशीलता आपका ऊपरी व्यवहार है, संवेदनशीलता आपका ऊपरी व्यवहार है। जो बाहर का व्यवहार है वो संवेदनशीलता है। निश्चित ध्यान रखना कि संवेदनशीलता ही आपकी ऐसी पूंजी है जिस पूंजी के बल पर अपनी आत्मा को आप उत्कृष्टता की ओर ले जा पाओगे, उत्कृष्टता तक पहुंचा पाओगे और सब जीवों से जुड़ पाओगे। सबसे जुड़ना है, जुड़ना है नहीं जुड़ना है, सबको अपना बनाना है और सब में होना है, तो आपके जीवन में संवेदनशीलता चाहिए। आप संवेदनशीलता कोई वो कठिन शब्द नहीं समझ तो रहे हो ना। संवेदनशीलता का अर्थ क्या है? संवेदनशीलता का अर्थ आचार्य श्री एक ही बात बोलते थे, जैसा मैं वैसे सब, जैसा मैं वैसा पूरा संसार, ये कहलाती है संवेदनशीलता। इसको कहते हैं संवेदनशीलता। आज तक हमने एक बार भी ऐसी संवेदनशीलता नहीं आई है हमारे जीवन में, तभी तो हम भटक रहे हैं और संसार में अटक रहे हैं। जैसे ध्यान रखना, बिना बुरे के या बिना मीठे के जो है वो मिठाई नहीं होती है और खाई भी नहीं जा सकती है। इसलिए अगर आपके जीवन के उन पलों में अगर संवेदनशीलता नहीं है तो ध्यान रखना आपके जीवन में भी अभी धर्म से आप बहुत दूर हो, धर्म आपके जीवन में आया ही नहीं है। मैं बार बार कह रहा हूँ, अगर आप सच्चे धर्मात्मा हो तो अपनी क्रिया में संवेदनशीलता लाओ दूसरों के प्रति। आचार्य भगवान ज्ञान सागर जी महाराज जी ने से एक बालक ने प्रश्न पूछा था, मैं बार बार इसको बोलता हूँ क्योंकि जो बात अच्छी होती है इसको बार बार। उन्होंने कहा था, क्या कहा था उस बालक ने पूछा था कि आचार्य महाराज ये इतने बड़े बड़े शास्त्र हमें नहीं पढ़ना, ये समय सार है, ये है, वो है, ये सब बड़े बड़े शास्त्र नहीं, आप तो कोई छोटी बात बता दो जिससे जो है वो हमें धर्म समझ में आ जाए और हम सच्चे धर्मात्मा बन जाए, सच्चे धर्मात्मा बन जाए। तो आचार्य ज्ञान सागर जी ने इतनी सी बात बोली कि धर्मात्मा होने की बात बोले, अगर वास्तविकता में आप सच्चे धर्मात्मा हो तो बोले दूसरों के दुखों पर अगर तुम रो रहे हो तो सच्चे धर्मात्मा हो।
दूसरों की पीड़ाओं पर तुम्हारे आंख में आंसू आ गए तो तुम क्या हो? सच्चे धर्मात्मा। दूसरों के कष्ट जब तुम्हें अपने कष्ट लगे तो समझ लेना तुम सच्चे धर्मात्मा हो। अभी नहीं हो और अपनी अपनी ही स्वार्थ में ही अगर आपका जीवन चल रहा है, मेरा मेरा ही आपके जीवन में दिखता चला जा रहा है, दूसरों के प्रति आपके अंदर थोड़ी बहुत भी आस्था नहीं है, तो अभी आप धर्मात्मा नहीं हो। धर्म से आप बहुत दूर हो। धर्मात्मा बनना चाहते हो तो संवेदनशीलता को अपने जीवन में आना लाना पड़ेगा, वो जीवन में आना ही चाहिए, नहीं तो अभी संवेदना नहीं है। तो मैं यही बोल रहा हूँ, अगर संवेदना होगी तो आपके अंदर आप देखकर चार हाथ जमीन चलना। अगर संवेदनशीलता आपके अंदर है तो आप चार हाथ जमीन देखकर चलना। क्योंकि क्यों चार हाथ जमीन देखकर चलना? आप गाड़ी जैसे देखकर चला रहे हो, बहुत अच्छी बात है। ऐसे ही गाड़ी में तो कितने जीव मर गए पता नहीं, पता भी नहीं चलेगा, इतनी स्पीड में गाड़ी चल रही है। लेकिन अगर आप पैदल चल रहे हो तो चार हाथ ज़मीन देख कर चलना। चार हाथ ज़मीन देख कर चलोगे तो कम से कम जितने कदम आप रखोगे। देखो, मैंने उस दिन भी एक बात बोली थी, क्या बात बोली थी? बहुत अच्छी बात बोली थी, अगर आपको ध्यान हो तो। मैंने ये बोला था कि ये जो चोला हमने ओढ़ रखा है, ये जो साधु का बेस हमने पहन रखा है, ये साधु का बेस कोई छोटा मोटा बेस नहीं है, ये बहुत बड़ी दुकान हमने खोल रखी है। ये हमने ऐसी दुकान खोल रखी है कि हीरे जवाहरात में जैसे क्या होता है कि करोड़ों और अरबों मिलते हैं ना, एक हीरा बेचो, आप दिन भर दुकान करो, वो मयूर ट्रेडर्स वाले बैठे दिन भर माल बेचेंगे खरीदेंगे, तब भी शायद उनको 10 20 25 1 लाख 2 लाख मिलेगा। लेकिन जो हीरे का व्यापारी होता है ना, 2-5 मिनट का सौदा होता है, एक हीरा बेचा और लाखों अंदर होते हैं। ऐसे ही हम लोगों की दुकान है ये हीरे जवाहरात की। क्यों? क्योंकि हीरे जवाहरात की ऐसी दुकान है कि हम खाएंगे तो भी असंख्यात गुणी कर्म की निर्जरा, हम बोलेंगे तो भी असंख्यात कर्म की निर्जरा, हम चलेंगे तो भी असंख्यात गुणी कर्म की निर्जरा। क्यों? क्योंकि हमारे साथ समिति लगी है। हम क्या कर रहे हैं? देख कर चल रहे हैं, एरिया समिति। हम हितमित प्रिय बात बोल रहे हैं, भाषा समिति। हम खा भी रहे हैं, देख कर खा रहे हैं, ऐषणा समिति। और जो समिति के साथ चलता है वो चतुर्मास समिति के साथ नहीं, इन समितियों के साथ जो चलता है वो सामान रख रहे हैं तो भी क्या है, अब वो देख कर रख रहे हैं तो समिति का पालन हो रहा है। हम अगर थूक भी रहे हैं, हम अगर थूक भी रहे हैं तो संख्यात कर्म की कर्मों की निर्जरा हो रहा। सोचो, विचार करो, साधु थूकता भी है सोचना, और वो पीछे लगाकर परिमार्जन कर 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 रहा है, उसको उच्चार पर श्रवण समिति बोल रहे हैं। असंख्यात कर्म की निर्जरा हो रही है। ये दुकान ऐसी हमने खोल रखी है, इस दुकान को आप समझो। क्यों?
क्योंकि हमारे पास संवेदनशीलता है। क्या है? हम देख कर चल रहे हैं कोई जीव मरे नहीं, ये संवेदनशीलता है हमारे अंदर। हम कोई सामान रख रहे हैं, कोई जीव को देखकर पीछे लगा कर रख रहे हैं। आपके पास पीछे नहीं है कोई बात नहीं, पर आपके पास आंखें तो है, इन आंखों से तो आप देख कर चलो, इन आंखों से तो आप सामान उठा पटक जहां कर रहे हो वो उठाकर देखकर तो रखो। अगर ये आपके अंदर होगा तो बाहरी आचरण आपका अच्छा होगा, और बाहरी आचरण जब आपका अच्छा होगा तो आपका गुड नेचर बन जाएगा। और गुड नेचर बनाना आपके हाथ में, आप चाहें तो अपने नेचर को गुड बना सकते हो, लेकिन बनाना काय से पड़ेगा? एक ही बात इतनी देर से, आधा घंटा से एक ही बात पर रट लगा रहा हूँ, वो काय पर? संवेदनशीलता। जैसा मैं हूँ वैसे आप पूरे संसार को मानना, तो आपके जीवन में संवेदनशीलता आ जाएगी। तीन बिंदु थे, सबसे पहला बिंदु था कौन सा? समाधान वृत्ति। दूसरी बात है संवेदनशीलता, और तीसरी बात वो स्वाध्याय क्या है, स्वाध्याय से क्या होता है, और स्वाध्याय कैसे करना चाहिए, और स्वाध्याय से जीवन में कैसे बदलाव आता है। अगर आपका पुण्य रहा और मुझे याद रह गया तो अगले रविवार उस पर अपन बात करेंगे। बोधि समाधि परिणाम शुद्धि आत्मोपलब्धि शीशो की सिद्धि चिंता बड़ी चिंतित वसदानिता वंदमान ममास्तु देवी।